ये है व्रत उपवास की फलाहारी हरी चटनी। बनाइए सिर्फ़ दो मिनट में। हेलो फ्रेंड्स, Shail's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए इस चटनी को बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए मैंने हरा धनिया लिया है। हरा धनिया मैंने अच्छे से साफ़ करके और इसको धो लिया है। ये मैंने इसकी मोटी मोटी डंडियाँ निकाल ली हैं और पतली पतली डंडियाँ मैंने इसमें ही रहने दी हैं। इससे अच्छा टेस्ट आता है। मैंने हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा और नींबू। अब मैंने ये जार में हरा धनिया डाल दिया। हरा धनिया के बाद मैंने ये हरी मिर्ची ली है। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अगर तीखा खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्ची बढ़ा लीजिए। ये मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया और ये मैंने लिया है सेंधा नमक, जो व्रत में खाया जाता है। और ये मैंने जीरा लिया है। अगर आप जीरा खाते हैं व्रत में तो ठीक है, और अगर नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। ये मैंने लिया है दो चम्मच दही। दही आप ज़रूर डालिए फ्रेंड्स, इससे चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और कलर भी बहुत अच्छा रहता है। और ये मैंने नींबू का रस लिया है, एक नींबू का रस मैंने इसमें डाल दिया है। नवरात्रि में ये हरी चटनी आप बनाकर 10 या 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आपकी व्रत में हरी चटनी बार बार बनाने की टेंशन ख़त्म हो जाएगी। अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको चला लेती हूँ। देखिए, ये हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई। कितनी जल्दी हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई है। ये चटनी आप किसी भी स्नैक्स, पराठा, पूड़ी आदि के साथ इंजॉय कर सकते हैं। हरी चटनी वाले आलू बनाकर भी आप व्रत में इंजॉय कर सकते हैं। चटनी वाले आलू बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखिए, ये हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई। देखिए, कितना अच्छा कलर आया है इसका, बिल्कुल ग्रीन कलर, और ये कलर ऐसे ही बना रहता है। आप इसे इस तरीके से बनाकर देखिए। देखिए, ये हमारी चटनी बनकर तैयार हुई। ये चटनी बनाना बहुत ही आसान है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.